एक एलिमेंट ए है जो ग्रुप का एलिमेंट है और यहाँ पर वो एक कंडीशन को सेटिस्फाई करता है, ए की पावर टेन आइडेंटिटी है और ए की पावर ट्वेंटी फाइव भी आइडेंटिटी है। ए नॉन आइडेंटिटी एलिमेंट है, इसका मीनिंग है कि ए का ऑर्डर कभी भी वन नहीं हो सकता। आपसे पूछा गया है कि ए का ऑर्डर क्या होगा, ये हमें बताना है। अगर ए की पावर टेन इक्वल्स टू ए है तो हम जानते हैं कि ऑर्डर ऑफ ए डिवाइड करेगा टेन को और ए की पावर ट्वेंटी फाइव है तो यहाँ से भी ऑर्डर ए डिवाइड करेगा ट्वेंटी फाइव को। साथ ही साथ ये भी होगा कि order of A order of A less than equals to ten होगा and order of A less than equals to twenty five होगा। अगर इन दोनों कंडीशंस को अगर हम मर्ज कर देते हैं तो order of A less than equals to ten होगा और ऑर्डर ऑफ ए डिवाइड करेगा टेन और ट्वेंटी फाइव दोनों को। अगर मैं टेन को लिखता हूँ तो इसको लिख सकता हूँ टू इंटू फाइव और ट्वेंटी फाइव को लिखता हूँ तो फाइव इंटू फाइव। तो ऐसा कॉमन फैक्टर जो दोनों को डिवाइड करेगा वो फाइव है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा। आप दूसरी तरह से भी चेक कर सकते हैं, ऑर्डर ऑफ ए टेन और ट्वेंटी फाइव को डिवाइड करना चाहिए तो कभी भी टू फिफ्टी नहीं हो सकता क्योंकि टू फिफ्टी टेन और ट्वेंटी फाइव को डिवाइड नहीं करता है। ऐसे ही ऑर्डर वन हो नहीं सकता, वो मैंने रीज़न पहले दे दिया। ऐसे ही फिफ्टी नहीं होगा, यानी कि ऑप्शन डी भी आ, इसका करेक्ट आंसर नहीं है।